नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। नॉलेज मंत्रा के इस फ्रेश सुपर एक्सक्लूसिव शो में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। इतिहास में कई ऐसी घटनाएं हुई हैं जिनके बारे में जानकर लोगों को काफी हैरानी होती है। एक सौ छह साल पहले यानी उन्नीस सौ तेरह को फरवरी महीने में उत्तरी अमेरिका में बसे एक देश में ऐसी एक घटना सामने आई थी जिसे जानकर आपको आश्चर्य होगा। दरअसल इस देश में एक घंटे के भीतर तीन राष्ट्रपति बन गए थे। आखिर वो कौन सा देश है और क्या हुआ था वहां जिस वजह से एक घंटे में वहां तीन राष्ट्रपति बन गए थे? आइए जानते हैं हमारे फैक्ट नंबर वन में।
मेक्सिको क्षेत्रफल के हिसाब से अमेरिका में पांचवा और दुनिया का चौदहवां सबसे बड़ा देश है। इतना ही नहीं, यह दुनिया के सबसे खूबसूरत देशों में से भी एक है। लेकिन उन्नीस फरवरी उन्नीस सौ तेरह को कुछ ऐसा हुआ जो इतिहास में दर्ज हो गया। नौ फरवरी उन्नीस सौ तेरह को मैक्सिको में विद्रोह की शुरुआत हुई थी। इतिहास में इसे डेसिना ट्रैगिका या टेन ट्रेजिक डेज कहा जाता है। राष्ट्रपति फ्रांसिस्को आई मेडेरा के वफादार संघीय बलों और विद्रोहियों के बीच नेशनल पैलेस और सैन्य चौकी शहर के बीच गोलीबारी हुई थी। इस दौरान राष्ट्रपति फ्रांसिस्को आई मेडेरा के खिलाफ पूरे देश में जबरदस्त विद्रोह हो रहा था और देश के हर शहरों में इस विद्रोह की आग भड़क रही थी। जल्द ही यह विद्रोह राजधानी तक पहुंच गया। जनरल क्विंटोरिया ह्यूएटा के नेतृत्व में विद्रोह हो रहा था और विद्रोही गुटों ने राष्ट्रपति फ्रांसिस्को आई मेडेरा की सरकार का तख्ता पलट कर दिया था। राष्ट्रपति मेडोरो को हिरासत में ले लिया गया। इस दौरान पेड्रो लुस्किन ने मेडोरो को भरोसा दिलाया कि अगर वो राष्ट्रपति पद से इस्तीफा नहीं देते हैं तो उनकी जान को खतरा है। इसके बाद राष्ट्रपति मेडोरो ने इस्तीफा दिया और कानूनी रूप से इसे मान लिया गया। मैक्सिको के अठारह सौ सत्तावन के संविधान के तहत देश के राष्ट्रपति के पद से हटाए जाने के बाद उपराष्ट्रपति, अटॉर्नी जनरल, विदेश मंत्री और फिर आंतरिक मंत्री क्रम अनुसार राष्ट्रपति के दावेदार थे। जनरल हेर्टा ने राष्ट्रपति के साथ साथ उपराष्ट्रपति और अटॉर्नी जनरल को भी हटा दिया था, यानी इसके बाद विदेश मंत्री का राष्ट्रपति बनना तय था। पेड्रो लुस्किन राष्ट्रपति मेडोरो की सरकार में विदेश मंत्री थे, ऐसे में वो राष्ट्रपति बने। लेकिन यह सब तय प्लान के अनुसार हो रहा था। पेड्रो लुस्किन को जनरल हेर्टा का समर्थन प्राप्त था। ऐसे में उन्होंने राष्ट्रपति बनते ही जनरल हेर्टा को अपना आंतरिक मंत्री बनाया और फिर इस्तीफा दे दिया। इसके बाद नियमों के अनुसार जनरल हेर्टा का राष्ट्रपति बनने का रास्ता साफ हुआ और बाद में उन्होंने राष्ट्रपति पद की शपथ ली। यह सब एक घंटे के अंदर हुआ था। पेड्रो लुस्किन करीब छब्बीस मिनट के लिए राष्ट्रपति रहे। ऐसे में उनका नाम रिकॉर्ड में दर्ज हो गया। सबसे कम समय के राष्ट्रपति रहने का रिकॉर्ड आज भी पेड्रो लुस्किन के नाम ही है।